Welcome back, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं कोडन बायोलॉजी। आज इस क्वेश्चन प्रैक्टिस के सीरीज में हमारे पास है Genetics के कुछ क्वेश्चंस, हम उसको देखेंगे, सॉल्व करेंगे और उसे सीखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास आज, which term represent a pair of contrasting character. Pair of contrasting character मतलब कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर उसका उल्टा कैरेक्टर, अगर ड्वार्फ है तो उसका टॉल होगा। तो ऐसे characters alternate form of gene से आते हैं और अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन को हम लोग कहते हैं एलील। जैसे कि कैपिटल टी स्मॉल टी, ये क्या है, एलील है। तो अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन को हम लोग एलील कहते हैं और एलील से जो कैरेक्टर आते हैं जो कि कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर होता है उसको हम लोग एलीलोमॉर्फ कहते हैं। तो यहाँ पे ये जो चार नंबर है ये एलीलोमॉर्फ ही इसका आंसर होगा, जो कि कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करता है क्योंकि ये एलील से होके आता है। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास है the alternate form of gene. अभी अभी हम लोग डिस्कस किए हैं, ये एक ही टॉपिक से क्वेश्चन हैं इसीलिए एक जैसा क्वेश्चन भी हो सकता है, उसी क्वेश्चन का ये दूसरा फॉर्म हो सकता है कि अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन को क्या कहते हैं। ये डायरेक्ट थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है, अगर आपको टर्मिनोलॉजी पता है या आपको डेफिनेशन पता है तो डायरेक्टली इस तरह के क्वेश्चंस को बना सकते हैं। या आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं कोडन बायोलॉजी का, जहाँ पे आपको इस तरह के डॉक्यूमेंट्स जो समरी होता है या टेबलेटेड फॉर्म में चीज़ें होती हैं, डॉक्यूमेंट्स होता है, कंटेंट होता है, वो वहाँ आपको मिल जाएगा। टर्मिनोलॉजी हो गया या टेबल हो गया, जो शॉर्ट चीज़ें होती हैं, शॉर्ट नोट्स हो गया, वो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो आप हम तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, एलील हो जाएगा, क्योंकि अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन को हम लोग एलील कहते हैं। डायरेक्ट डेफिनेशन का क्वेश्चन है। एलील आर द, उसी का दूसरा टर्म है, एलील क्या है, अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन। एक ही क्वेश्चन, एक ही तरह के कई क्वेश्चंस हैं, ये एक ही एग्जाम में तीनों तरह के क्वेश्चंस नहीं हो सकते। इसमें से कोई एक क्वेश्चन, किसी एक तरह का क्वेश्चन एक जगह पे अवेलेबल मिलेगा आपको। नेक्स्ट टाइप क्वेश्चन है the crossing of F one to any of the parent is known as. F one generation को हम लोग क्रॉस करा रहे हैं उसके पेरेंट के साथ, तो दो कंडीशन हो सकता है। अगर मान लीजिए हम लोग पेरेंट ले लें, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी, ये दोनों कैरेक्टर क्या है, होमोजाइगस है लेकिन डोमिनेंट है। दूसरा है स्मॉल टी और स्मॉल टी, ये रिसेसिव है और ये भी होमोजाइगस है। जब एफ वन जनरेशन इसका आएगा तो एक होगा कैपिटल टी और दूसरा होगा स्मॉल टी। अब इस एफ वन जनरेशन को हम लोग क्या करा रहे हैं, क्रॉस करा रहे हैं उसके पेरेंट से। तो हम लोग पीछे जाके क्रॉस करा रहे हैं, उसके पेरेंट से क्रॉस करा रहे हैं। ऐसे कंडीशन को हम लोग बैक क्रॉस कहते हैं। जब किसी भी एफ वन जनरेशन को उसके पेरेंट्स के साथ हम लोग क्रॉस कराते हैं तो उसको हम लोग बैक क्रॉस कहते हैं। अब बैक क्रॉस में भी दो टाइप होता है, एक तो नॉर्मल बैक क्रॉस हो गया, आप उसके डोमिनेंट वाले एलील से के पेरेंट से करा लिया क्रॉस। दूसरा रिसेसिव, ये एक special type of back cross है। स्पेशल टाइप क्यों? हम लोग रिसेसिव से तभी क्रॉस कराते हैं जब हमको ये जानना होता है कि ये जो इंडिविजुअल हमारे पास है ये होमोजाइगस है या हेटेरोजाइगस है। ये डिटरमाइन करने के लिए कि इसका होमोजाइगोसिटी है इसमें या हेटेरोजाइगोसिटी है, हम लोग रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं और इस कंडीशन को हम लोग कहते हैं टेस्ट क्रॉस। क्वेश्चन यहाँ से भी आता है, टेस्ट क्रॉस से भी आता है, फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन आते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी पे है होमोजाइगोसिटी एंड हेटेरोजाइगोसिटी। इसको क्या करना है, डिटरमाइन करना है एक इंडिविजुअल के केस में। तो अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है, अगर किसी भी इंडिविजुअल का होमोजाइगोसिटी चेक करना हो या उसका हेटेरोजाइगोसिटी चेक करना हो, वो होमोजाइगस है या हेटेरोजाइगस है, तो क्या करेंगे हम लोग, उसी के पेरेंट्स, रिसेसिव पेरेंट्स से हम लोग उसको क्रॉस कराएंगे और इसको हम लोग टेस्ट क्रॉस कहते हैं। तो इसमें से कौन सा होगा, टेस्ट क्रॉस कराते हैं, ये जानने के लिए हम लोग टेस्ट क्रॉस कराते हैं। अगला क्वेश्चन है the genotype ratio of monohybrid cross. Monohybrid cross में जीनोटिपिक रेशियो, अगर हम लोग मोनोहाइब्रिड क्रॉस कराएं यानी कि एक ही कैरेक्टर के साथ हम लोग वर्क कर रहे हैं, उसको हम लोग मोनोहाइब्रिड कहते हैं। इसमें दो तरह का रेशियो होगा, एक तो फिनोटिपिक रेशियो होगा जो कि थ्री इज टू वन होता है और दूसरा जीनोटिपिक रेशियो होता है जो कि आपका one is to two is to one होता है। ये फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो क्या है, मान लीजिए हम एक एग्जांपल ले लिया, हमने कैपिटल टी कैपिटल टी ये लिया और स्मॉल टी स्मॉल टी, ये दो हमने पेरेंट ले लिया। जब इसका हम लोग क्रॉस कराएंगे तो कैपिटल टी और स्मॉल टी, ये एफ वन जनरेशन आया। मोनोहाइब्रिड है, एक ही कैरेक्टर के साथ हम लोग काम कर रहे हैं। अब जब इसका सेल्फिंग कराएंगे हम लोग तो इसमें दो गैमेट बनेंगे, कैपिटल टी स्मॉल टी और फिर capital T small T. Selfing करा रहे हैं, दो है, यहाँ पे हमने लिखा कैपिटल टी स्मॉल टी, इसको हम ऐसे लाइन खींच देते हैं, ये दोनों आएगा capital T capital T capital T small T capital T small T small T small T. अब देखिए हमारे पास एक कंडीशन ऐसा आया जिसमें कैपिटल टी और कैपिटल टी है, जो कि क्या है, टॉल होगा। दो कंडीशन ऐसा आया जो कैपिटल टी और स्मॉल टी है, ये क्या होगा, फिनोटिपिकली ये भी टॉल होगा। और एक कंडीशन ऐसा आया जो कि आपका स्मॉल टी स्मॉल टी है, ये फिनोटिपिकली क्या होगा, ड्वार्फ होगा।
अब देखिए अगर हम लोग फिनोटाइप की बात करें तो दो ही तरह का फिनोटाइप है, या तो टॉल है या तो ड्वार्फ है। अगर टॉल है, तीन टॉल है और एक ड्वार्फ है, तो यही हो गया आपका phenotypic ratio three is to one का रेशियो। लेकिन अगर हम लोग जीनोटाइप की बात करें, कितने तरह का एलीलिक कॉम्बिनेशन है इसके पास, तीन तरह का है। एक आपका कैपिटल टी कैपिटल टी, दो कैपिटल टी स्मॉल टी और एक है आपका स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी कि one is to two is to one. यही है आपका जीनोटिपिक रेशियो जो कि इस कंडीशन में था इस क्वेश्चन में कि आपका जीनोटिपिक रेशियो क्या है, तो ये है one is to two is to one है मोनोहाइब्रिड के केस में। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The tendency of a offspring to resemble its parents. दो तरह की टेंडेंसी हो सकती है ऑफस्प्रिंग का, या तो पेरेंट के जैसा हो या पेरेंट से अलग हो। अगर पेरेंट से अलग हो तो वो वेरिएबल है, वेरिएंस क्रिएट कर रहा है, और अगर वो पेरेंट्स के जैसा है तो इसका मतलब क्या है, वो इनहेरिट कर रहा है चीज़ों को। ऐसे कंडीशन को हम लोग हेरिडिटी, टेंडेंसी ऑफ हेरिडिटी कहते हैं। नेक्स्ट क्या है, who is the known as father of genetics. इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जैसे ही Genetics शुरू होता है तो हम लोग जानते हैं फादर ऑफ Genetics किसको हम लोग कहते हैं, मेंडल को कहते हैं। नेक्स्ट है, which one of the following statement is true regarding the law of segregation. Law of segregation होता क्या है? During the gamete formation alleles are separated. अगर कैपिटल टी स्मॉल टी है, जब गैमेट बनने लगेगा मियोसिस के दौरान तो कैपिटल टी अलग हो जाएगा और स्मॉल टी अलग हो जाएगा। इसको हम लोग प्योर करने का भी तरीका कहते हैं कि इससे क्या होता है, गैमेट प्योर होता है, जीन प्योर होता है। अब हम लोग इसका स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। Law of segregation is the law of purity of gene, correct है, ये प्योर करता है जीन को। दूसरा क्या है, alleles separate from each other during the gametogenesis. अभी हम लोगों ने पढ़ा है during the gamete formation meiosis में क्या होता है, वो अलग हो जाते हैं। तीसरा क्या है, segregation of factors is due to the segregation of chromosome. हाँ, मियोसिस के दौरान क्रोमोसोम अलग होता है जब, तभी ये प्रोसेस होता है, इसीलिए इसमें सारे ही स्टेटमेंट क्या हैं, करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, an exception to the Mendel's law. तीन लॉ है मेंडल के, एक है आपका लॉ ऑफ डोमिनेंस, दूसरा है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट और एक और है purity of gamete, that is law of segregation. Law of सेग्रीगेशन। अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है, तो ये तीनों तो नियम ही है, बच क्या जाता है? लिंकेज, ये उनके नियम में नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the smallest unit of gamete material which produce phenotypic effect on mutation. इसका आंसर क्या होगा? म्यूटॉन होगा, क्योंकि जीन हम लोग जानते हैं, जीन क्या होता है? Segment of DNA. Recon क्या है? एक ऐसा सेगमेंट होता है जहाँ पे क्रॉसिंग ओवर नहीं होता, एक सिस्ट्रॉन का सेगमेंट है जहाँ पे क्रॉसिंग ओवर नहीं होता है। न्यूक्लिक एसिड तो हम लोग जानते ही हैं, डीएनए आरएनए है। म्यूटॉन ही है जिससे म्यूटेशन का इफेक्ट आता है, वही है उसका smallest unit muton. Next question हमारे पास है, Mendel's finding were rediscovered by. फिर उन्होंने जो फाइंड किया था मेंडल ने, उसको किस किस ने रीडिस्कवर किया फिर से, क्योंकि जब तक मेंडल काम कर रहे थे तब तक तो रिकॉग्नाइज किया ही नहीं गया था, बाद में जब और किसी ने डिस्कवर किया तब उनको रिकॉग्निशन मिला और हम लोगों ने सम्मान के तौर पर उन्हें कहा फादर ऑफ Genetics. तो कार्ल कोरेंस हैं, ये बॉटनिस्ट हैं, इन्होंने भी उनके काम को रिडिस्कवर किया था। डी वेरिज, जहाँ म्यूटेशन का नाम आता है, Genetics का नाम आता है, तो इनका नाम ज़रूर आता है, इन्होंने भी काम किया था। और एनरिच वॉन, ये एग्रोनॉमिस्ट थे, इसका एग्रीकल्चर पे काम था इनका, लेकिन इन्होंने भी रिडिस्कवर किया था इनके नियमों को। तो actually all of the above इसका आंसर होगा। सिस्टिक फाइब्रोसिस, कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट होते हैं जो आपको याद करने हैं, डिजीज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, किसी का डिफिशियंसी डिजीज में कौन से डिफिशियंसी विटामिन से कौन सा डिफिशियंसी डिजीज होता है, या कोई भी डिजीज जो है अगर वो सेक्स लिंक्ड है या ऑटोजोमल है, अगर जेनेटिक डिसऑर्डर है तो कौन सा ऑटोजोमल है कौन सा रिसेसिव है, ये सब आपको थोड़ा याद रखने की जरूरत है। एक टेबल बना के आप उसको याद कर लीजिए और ये आसानी से बन जाएगा। ये आपका क्या है, ऑटोजोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है। अगर यही आपका दूसरा आ जाता जैसे टर्नर सिंड्रोम होगा तो वो सेक्स क्रोमोसोम लिंक्ड डिजीज है। अब आपका आ गया फोर्टीन्थ नंबर में, a small amount of lethal mutation is always present in the population due to. एक छोटा अमाउंट का लीथल म्यूटेशन, लीथल म्यूटेशन मतलब किल करने वाला म्यूटेशन क्यों होता है? क्या पॉजिटिव सिलेक्शन है? नहीं। पॉजिटिव सिलेक्शन मतलब एक ऐसा म्यूटेशन जिसमें वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे, सेलेक्ट हो जाए। नेगेटिव सिलेक्शन नहीं। फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट सिलेक्शन नहीं। म्यूटेशन सिलेक्शन बैलेंस, यही इसका आंसर होगा। ये होता है क्योंकि म्यूटेशन सिलेक्शन बैलेंस के कारण ये होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है nine is to seven ratio in the F two generation represent. ये क्या है? ये मेंडल का रेशियो नहीं है। मेंडल का रेशियो क्या था एफ टू जनरेशन में? अगर डाई हाइब्रिड की बात करें हम लोग तो nine is to three is to three is to one, ये उनका फिनोटिपिक रेशियो था। तो ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस भी नहीं है, एक्चुअली ये भी एक्सेप्शंस हैं, लेकिन इनकम्प्लीट डोमिनेंस का ये रेशियो नहीं है, कोडोमिनेंस का भी नहीं है। डुप्लीकेट रिसेसिव इंटरेक्शन में ये होता है, लेकिन नाइन इज टू सेवन, लेकिन यहाँ पे डुप्लीकेट नहीं लिखा है, सिर्फ रिसेसिव इंटरेक्शन लिखा है, इसीलिए इसको भी हम लोग क्लिक नहीं करेंगे। तो एक एपिस्टेटिक्स एक नॉर्मल टर्मिनोलॉजी है ये, ये सब तो एपिस्टेटिक्स ही है जो ये सब रेशियो दे रहा है एक्सेप्शन में, तो हम लोग नॉर्मल इस पर क्लिक करेंगे कि ये एपिस्टेटिक्स है। कौन सा स्पेसिफिकली है ये एक ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए हम लोग उसको क्लिक नहीं करेंगे। अब है if a plant with genotypic capital A small a capital B small a is self fertilized, then the probability of getting capital A capital A capital B capital B genotype will be. ये उसी तरह का है जैसे कि हम लोग डाई हाइब्रिड में, मेंडल्स का डाई हाइब्रिड जब हम लोग पढ़ते हैं सिक्सटीन जिसमें प्रोडक्ट होता है, तो उसमें अगर आप फिनोटिपिक रेशियो देखेंगे तो उसमें आता है nine is to three is to three is to one, लेकिन ये सिर्फ फिनोटिपिक से नहीं निकलेगा, ये जीनोटिपिक रेशियो में निकलेगा। ऐसा जीनोटिपिक रेशियो एक ही होता है, ये one is to two is to one से शुरू होता है ना, तो ये जो पहला होता है ये वैसा ही है जैसा कि आपने डाई हाइब्रिड क्रॉस अगर किया होगा। मैं एक दिखाता हूँ आपको एग्जांपल के तौर पे, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है सबने। तो ये जो कैपिटल कैपिटल कंप्लीट सब डोमिनेट कैपिटल जो होता है, यहाँ पे डोमिनेंट कैरेक्टर का जो होता है एलील, वो सिर्फ एक ही यहाँ पे होता है। और अगर कंप्लीटली रिसेसिव की बात करें तो वो इस कोने पे यहाँ होता है नीचे में। एक कंप्लीटली कैपिटल कैपिटल है और ये कंप्लीटली स्मॉल स्मॉल है, ठीक है। ये डोमिनेंट है कंप्लीटली और ये रिसेसिव है, तो ये सिंगल होता है, एक यहाँ होता है एक यहाँ होता है, बीच में हाइब्रिड है, कहीं एक कैपिटल है कहीं दो कैपिटल है, इस तरह का कंडीशन है। तो सिर्फ सिंगल एक कितना में, सिक्सटीन में, तो वन अपॉन सिक्सटीन, यही इसका प्रोबेबिलिटी होगा ये पाने का। क्वेश्चन में ऑप्शन होगा ये वन अपॉन सिक्सटीन, यही इसका आंसर हो जाएगा चार नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, how many phenotype can occurs in the human blood group A B O with allele A B and I. देखिए यहाँ एलील तीन है, ये मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल है, लेकिन एक साथ सिर्फ दो ही एलील रह सकता है। आइदर तो वो आई ओ आई ओ रहे सिंपल, या तो ये ए के साथ रहे, या तो ये बी के साथ रहे। अब एक कंडीशन इसके साथ ये है कि ये हो सकता है आई ए और आई ए हो सिर्फ, इसमें एक कंडीशन ये हो सकता है ये आई बी और आई बी हो, या एक कंडीशन हो सकता है आई ए आई बी हो। ये हमेशा ही हेट्रोजाइगस होता है, ये होमोजाइगस होता ही नहीं है क्योंकि दोनों अलग-अलग है। ये हमेशा होमोजाइगस होता है, ये हेट्रोजाइगस नहीं होता। ये होमोजाइगस है, ये हेट्रोजाइगस, इसमें दोनों कंडीशन होते हैं। लेकिन अगर फिनोटिपिक की हम लोग बात करें, फिनोटाइप का, तो ये हो गया ओ ब्लड ग्रुप, ये हो गया ए ब्लड ग्रुप, ये हो गया बी ब्लड ग्रुप, ये हो गया A B blood group. Overall आपके पास चार ब्लड ग्रुप हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, the geometrical device that help to find out all the possible combination of male and female gametes is known as. कैसे पता चलता है हमारे पास पॉनेट स्क्वायर है जिसको हम लोग यूज करके ये बताते हैं, ये वेल नोन है। गैमेट हम लोग कहाँ से जानते हैं? इसी से जानते हैं। When the activity of one gene is suppressed by the activity of non-allelic gene is known as. एक तो हम लोगों ने पढ़ा है कि अगर दो जीन एक साथ, अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन जो होता है एलील, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी एक साथ हो, तो ये कैपिटल टी इसके कैरेक्टर को रिप्रेस कर देता है, यानी कि सप्रेस कर देता है, तो इसका कैरेक्टर हो ही नहीं पाता है। तो ये तो एलीलिक वर्क हो गया कि एक एलील अपने ही एलील को सप्रेस कर रहा है। लेकिन इस क्वेश्चन में कहता है कि नॉन एलीलिक जीन, तो नॉन एलीलिक जीन जब ऐसा करता है तो वो एपिस्टेटिस का केस होता है, जो कि एक्सेप्शंस ऑफ मेंडल लॉ है, क्योंकि मेंडल सर ने सिर्फ एलील पर ही काम किया था कि अल्टरनेट फॉर्म होते हैं उसके और वो एक एलील दूसरे एलील को सप्रेस करता है। क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। कुछ टेबल है जैसे कि क्या जीनोटाइप है, कौन सा इंट्रैक्शन है। अभी जो हम लोगों ने पढ़ा वो था आपका डुप्लीकेट रिसेसिव, इसमें कहीं होगा एक डुप्लीकेट रिसेसिव, ये है डुप्लीकेट रिसेसिव एपिस्टेटिस, जिसका कि क्या है नाइन इस टू सेवन का रेशियो होता है, जो कि एल्बिनिज्म इन स्नेल में देखा जा सकता है। तो वहाँ पे सिर्फ रिसेसिव था और डुप्लीकेट रिसेसिव नहीं था, इसीलिए हम लोगों ने एपिस्टेटिस सिंपल जो है वो क्लिक किया था। तो इस तरह का टेबल आप भी बना लीजिए, टेबल बना के उसको याद रखिए, याद रखने में आसानी होगी। इस तरह का डिजीज का टेबल भी बना लीजिए और भी जो शॉर्ट नोट्स होते हैं वो क्रिएट करके रखिए, ताकि आपको रिवीजन करने में एग्जाम से पहले जो रिवीजन होता है वो आपके लिए आसान हो जाए। आप देख रहे हैं कोडन बायोलॉजी और मैं हूं गौरव।